Difference between hammer and hanging man, मतलब कि Hammer और Hanging Man में क्या फर्क है। और ये सवाल मुझसे कई बार कमेंट बॉक्स में पूछा जा चुका है। दोस्तों, अगर आप Hammer और Hanging Man को देखेंगे तो उनमें आपको कोई फर्क नजर नहीं आएगा। इन दोनों में जो सबसे बड़ा फर्क है वो है कि Hammer चार्ट के बॉटम पर बनता है, जो कि एक बुलिश Candlestick Pattern है, और Hanging Man चार्ट के टॉप पर बनता है, जो कि एक बेरिश Candlestick Pattern है। और यही फर्क Inverted Hammer और Shooting Star में है, मतलब कि Inverted Hammer चार्ट के बॉटम पर बनता है, जो कि एक बुलिश Candlestick Pattern है, और Shooting Star चार्ट के टॉप पर बनता है, जो कि एक बेरिश Candlestick Pattern है।